सर्दियाँ आ रही हैं और सर्दियों के मौसम में शरीर को गर्म रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो कुछ ऐसी बना, ऐसी डिश बनाई जाए जिससे एक बार बनाएं और महीने भर खाएं और इसे बच्चे को भी बहुत ही पसंद आए। तो चलिए बनाते हैं आज की नई रेसिपी और वो है शुगर बार। इसमें इतने सारे नट्स हैं जो बच्चों के सेहत के लिए, हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा है। बट उससे पहले नमस्कार, मैं हूं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर। तो सबसे पहले हम, हम यहाँ पर ढेर सारे नट्स लेंगे, जिसमें बादाम है, किशमिश है, नारियल है। आप बहुत सारे नट्स ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। हमारे पास इतने सारे अवेलेबल थे तो मैंने इसी का यूज किया। और अगर आपके पास कुछ भी ना हो तो आप बादाम और नारियल का भी यूज कर सकते हैं। और हम इसके साथ लेंगे एक कप शुगर। तो चलिए हम सारे नट्स को रोस्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और इसे हम थोड़ा गर्म होने देंगे। फिर हम इसमें पीनट को थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे और इसे जब तक रोस्ट करेंगे ताकि जब तक इसका छिलका बाहर ना आ जाए। ये बहुत ही अच्छी और यम्मी शुगर बार है। आपने चकली हज़ारों बार खाया होगा बट आपने कभी भी शुगर बार नहीं खाया होगा, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और ये थोड़ा स्मोकिंग जैसा भी लगता है तो और भी अच्छा लगता है खाने में। तो इसी तरह से हम पीनट को थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं। तो अब हम इसे चेक करके देखते हैं कि इसका छिलका उतरता है कि नहीं। तो देखिए इसका छिलका आसानी से उतर गया है, तो ये अब अच्छी तरह से रोस्ट हो गया है। अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और इसे हम सूखा ही रोस्ट करेंगे ताकि छिलका आसानी से निकले। फिर हम इसी पैन में और भी नट्स को रोस्ट कर लेते हैं और सारे नट्स को अब हम घी के साथ रोस्ट करेंगे। तो हम पैन में थोड़ा सा घी ऐड करेंगे और इसे भी ब्राउन होने तक हल्का रोस्ट कर लेते हैं। इसी तरह से हम सभी नट्स को रोस्ट कर लेंगे घी के साथ, जिसमें पास्ता है, पिस्ता है, बादाम है, नारियल है। किशमिश को हम हल्का फूलने तक ही रोस्ट करेंगे। तो हम सारे चीज़ को नट्स के द्वारा रोस्ट कर लेते हैं।
अब हम उसी पैन में ऐड करेंगे धीमी आंच पर शुगर को और इसे हल्का धीमी आंच पर बिना चलाए पिघलाएंगे। देखिए ये धीरे धीरे पिघलने लगा है। इसे और कुछ देर पकाएंगे तो ये आसानी से पिघल जाएगा। और आप थोड़ा सा केयरफुली कीजिएगा क्योंकि ये बहुत गर्म रहता है। अब चीनी पूरी तरह से पिघल चुका है। आप चाहें तो आप अभी भी गैस को ऑफ कर सकते हैं अगर आप स्मोकिंग नहीं बनाना चाहते तो। फिर हम इसमें खुशबू के लिए थोड़ा सा इलायची ऐड करेंगे और इसे हम कुक करेंगे क्योंकि हमें स्मोकिंग जैसा बनाना है। और फिर हम इसे चेक करेंगे पानी में डालकर थोड़ा सा डिप करेंगे और जब ये बूंदा जैसा बन जाए तो हमारी चीनी रेडी है। तो देखिए ये बूंदी की तरह बन चुका है, हमारी चीनी अब रेडी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे रोस्ट किया हुआ सारे पीनट और नट्स को और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फिर हम इसे एक ग्रीस किए हुए प्लेट पर ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे कलछा की हेल्प से फैलाते चले जाएंगे। और सारा काम आप ध्यान से कीजिएगा, केयरफुली कीजिएगा क्योंकि ये बहुत गर्म होता है। तो इसी तरह से हम सारे को फैला देंगे और इसे सेट होने के लिए, ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। आप चाहें तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं जल्दी सेट होने के लिए। अगर आपके पास फ्रिज नहीं है तो आप इसे 20 से 25 मिनट के लिए ठंडा होने दीजिएगा अच्छी तरह से। और जब ये हल्का ठंडा हो जाए तब हम इसे कट लगा लेंगे। तो इसे कट लगाने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें एक नाइफ़ लेना होगा और उसमें थोड़ा सा ग्रीस करना होगा घी को। तो इस तरह से हम नाइफ़ में ग्रीस कर लेंगे और इसे कट लगा लेंगे और इसे साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए या फिर सेट होने के लिए।
तो आफ्टर आधा घंटा बाद देखिए हमारी ये शुगर बार बहुत अच्छी तरह से सेट हो चुका है। मैं आपको इसे निकाल कर दिखाती हूँ। देखिए ये कितनी अच्छी तरह से सेट हुआ और इसका साइन भी कितना अच्छा से आया है। तो इसी तरह से हम सारे को निकाल लेंगे। और अगर आप चाहते हैं इसे महीने भर रखने के लिए तो इसे एक टिश्यू पेपर पर लपेट कर रखिएगा ताकि ये महीने भर रह जाए। और जब बच्चे को देना हो तो आप इसी तरह से बच्चे को दे दीजिए, वो खेलते समय, पढ़ाई करते समय, किसी भी समय इसे आसानी से खा सकें। तो इसी तरह से हम इसे रैप कर कर रख लेंगे। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे एक लाइक, एक भी परसेंट आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मैं इसी तरह की कम बजट में बनने वाली नई नई रेसिपी आप लोगों के लिए हमेशा लाती रहती हूँ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। तो जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। और इंग्रेडिएंट्स नोट कर लीजिए, जो कि सारे इंग्रेडिएंट्स वीडियो के एंड में हैं। Thank you, take care and NAMASKAR.